तेलंगना के मुख्य मंत्री के चंदर शेखर राव ने सोमवार को प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी से लॉकडाउन को जून महिने तक बढ़ाने की अपिल की है उन्होंने कहा है कि कोरोना वाइरस के तेजी से बढ़ते संक्रमन को रोकने के लिए ये जरूरी है वरना इस पर कंट्रोल करबाना संभव नहीं होगा दिल्ली के निजामुद्दिन मरकज कनेक्शन से परेशान केसियान ने कहा कि तत काल सभी सीम से बात करके लॉकडाउन को जून के पहले हफ्ते तक बढ़ा देना चाहिए आगे उन्होंने बताया कि वो लगातार पीम मोधी के संपर्क में है अगर कैंदर ने किसी कारण से लॉकडाउन को आगे नहीं बढ़ाया तो फिर भी तेलंगाना में इसे चाओद अपरेल के बाद भी जारी रखा जाएगा इसके अलावा केसी आन ने कोरोना आपदा में डट कर ड्यूटी कर रहे मेडिकल स्टाप की सेलरी में 10 प्रतिसत की वड़ोत्री का एलान किया है वही सफाई कर्मचारियों के लिए इंसेंटिव की भी गोशना की है बताते चले कि तेलंगाना में कोरोना वाइरस के अब तक 364 पोजिटिव के सामने आ चुके है जिसमें 45 लोग इलाज के बाद ठीक हो गए है वही 11 लोग इस गंभीर बिमारी से लड़ते हुए अपना दम तोड़ चुके है जानकारी देते हुए केसी आनने बताया कि विदेश से आए 25,937 लोगों को कोरोन डाइन में रखा गया है वही मरकच के 1082 कोरोना संदक दों में अब तक 172 लोगों के संक्रमन की पुष्टी हो चुकी है इन 172 लोगों के संपर्क में आने के बाद 93 अन्य लोग भी संक्रमित हो गए है